स्वागत है दोस्तों आप सभी का आज की इस वीडियो में। आज हम पढ़ने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ की हिस्ट्री का जो चैप्टर फोर है न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग, Vicharak Visvas Aur Imarte. इस वीडियो से पहले दोस्तों मैंने एमसीक्यू क्वेश्चन आंसर और थ्री मार्क्स के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर हैं उसकी वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर दी है मैंने चैनल पे। आज हम पढ़ेंगे एट मार्क्स के यानी कि आठ नंबर के जो महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर हैं उसके बारे में, एट मार्क्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर के बारे में, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट करते हुए। तो इस चैप्टर से दोस्तों हमारा सबसे पहला जो इंपॉर्टेंट प्रश्न बनेगा वो ये बनेगा आठ मार्क्स का कि देखिए यहाँ पे मैं पहले अंडरलाइन करता हूँ, सांची का स्तूप बचा रहा जबकि अमरावती का स्तूप नष्ट हो गया, कैसे व्याख्या कीजिए। ये प्रश्न जो है अलग-अलग से तीन-तीन मार्क्स में तीन ब-, तीन तरीके से पूछा जाएगा। कैसे? एक तो इस तरह से पूछ लिया जाएगा अमरावती की स्तूप की जो खोज थी वो कैसे हुई, ठीक है, फिर सांची का स्तूप क्यों बच गया, अमरावती का स्तूप क्यों नष्ट हो गया, इससे संबंधित, ठीक है। या फिर एक ही तरीके से पूछा जाएगा सांची का स्तूप बचा रहा जबकि अमरावती का स्तूप, स्तूप जो था वो नष्ट हो गया, कैसे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि अमरावती जो स्तूप है इसकी खोज कैसे हुई थी उसके बारे में, ठीक है। तो देखिए जब आपका आठ मार्क्स का प्रश्न आता है तो आपको कम से कम तीन पेज तो आपको लिखने ही होते हैं। तो उन तीन पेजों को आप, आप जो लिखेंगे उसको तीन पेजों में कैसे ले जाएंगे मैं आपको बताता हूँ। तो देखिए पहला जो है अमरावती स्तूप की खोज, इसमें देखिए पॉइंट फर्स्ट है राजा की गलती। लगभग सत्रह सौ छियानवे में अमरावती जहाँ पे अभी जो ये स्तूप पाया गया है वहाँ का जो स्थानीय राजा थे उसके द्वारा इस स्थान पर मंदिर बनवाने के लिए कार्य शुरू किया गया था। इस जगह से उन्होंने अमरावती के स्तूप के अवशेष प्राप्त हुए, यानी कि जब उन्होंने खुदाई का कार्य यहाँ पे स्टार्ट करवाया मंदिर बनवाने के लिए तो यहाँ पे उन्हें अमरावती स्तूप के कुछ अवशेष प्राप्त हुए। उन्हें ऐसा लगा कि संभवतः इस पहाड़ी के नीचे कोई खजाना छुपा हुआ है। फिर उन्होंने इस क्षेत्र की खुदाई करवाई और खुदाई के दौरान अमरावती का जो स्तूप था उसके बहुत सारे जो मूर्तियां वगैरह थी वो नष्ट हो गए। बहुत सारे उत्कीर्ण पत्थर यानी कि जो पत्थर थे अमरावती स्तूप के वो काफ़ी के काफ़ी ज़्यादा उस काफ़ी मात्रा में वहाँ से हट गए, ठीक है। तो एक स्थानीय राजा की गलती की वजह से जो अमरावती का स्तूप था वो नष्ट हो गया, ठीक है। ये तो एक कारण था। दूसरा कारण था कॉलिन मैकेंजी की रिपोर्ट, ठीक है। स्थानीय राजा की गलती के बाद दूसरा पॉइंट है कॉलिन मैकेंजी। कुछ वर्षों के बाद कॉलिन मच-, अ, कॉलिन मैकेंजी नामक अंग्रेज इस क्षेत्र से गुजरा। उसने अमरावती के स्तूप की मूर्तियां देखी। बाद में उसे इस जगह का निरीक्षण करके एक विस्तृत ब्यौरा तैयार किया, किंतु उसकी यह रिपोर्ट छपी नहीं। यानी कि कॉलिन मैकेंजी जो, जो थे ये अंग्रेज, अंग्रेज थे, ठीक है। तो ये जो जब इस अमरावती स्तूप की इन्होंने, अ, मतलब यहाँ पे आए, उनका निरीक्षण किया, विस्तृत ब्यौरा तैयार किया, लेकिन फिर भी इनकी ये जो रिपोर्ट थी वो छापी नहीं गई, जबकि ये रिपोर्ट बिल्कुल सही थी। अगर ये रिपोर्ट छप जाती तो शायद अमरावती स्तूप जो था वो बचा रहता, लेकिन नहीं छपी, इसलिए भी अमरावती का स्तूप नष्ट हो गया, ठीक है। तो ये अमरावती की स्तूप की खोज के बारे में था, ठीक है, कि अमरावती स्तूप की खोज कैसे हुई थी। अब आएगा कि अमरावती स्तूप जो था उसके नष्ट होने के कई कारण थे, ठीक है। अब अमरावती स्तूप के नष्ट होने के हम कारण देखते हैं। पहला कारण, अठारह सौ चौवन में गुंटूर के कमिश्नर, अठारह सौ चौवन में गुंटूर के कमिश्नर ने अमरावती की यात्रा की और उन्होंने अमरावती की अनेक मूर्तियां व पत्थर वह अपने साथ मद्रास ले गए। इससे क्या हुआ कि अमरावती जो स्तूप था वहाँ पे मूर्तियाँ एवं पत्थरों की कमी हो गई, ठीक है। दूसरा पॉइंट आएगा, 1850 के दशक में, यानी कि 1850 के दशक में यहाँ पे अनेक अधिकारियों ने अमरावती स्तूप की यात्रा की और यहाँ की मूर्तियों को ले गए, ठीक है। जैसे यहाँ की मूर्तियों को कोलकाता में एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल लेकर पहुँचे, मद्रास में कुछ इंडिया ऑफिस लेके पहुँचे, तो कुछ लंदन में लेकर पहुँचे। इससे यहाँ पे महत्वपूर्ण पत्थर और मूर्तियाँ बट गए एवं इस स्तूप की जो पहचान थी वो धीरे-धीरे ख़त्म होती चली गई। तो मूर्तियाँ कहाँ गई थी? कोलकाता में एस, आ, जो एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल है वहाँ पे पहुँची, कुछ मद्रास में पहुँची इंडियन ऑफिस में, तो कुछ लंदन लेकर पहुँच गए थे, ठीक है। अमरावती स्तूप के नष्ट होने का एक सबसे बड़ा कारण यह भी है कि अमरावती स्तूप की जो खोज थी वो सांची के स्तूप की खोज से पहले हुआ, क्योंकि जब तक सांची के स्तूप की खोज हुई उस दौरान तक, उस समय तक लोगों को जो इतिहासकार थे, विद्वान थे, उन्हें स्तूपों की महत्वता के बारे में, स्तूपों के महत्व के बारे में पता चल गया था, ठीक है। तो ये भी एक बड़ा कारण है कि अमरावती स्तूप की खोज सांची के स्तूप से पहले हुई थी, ठीक है। तो ये तीन पॉइंट आप लिख सकते हैं आसानी से, अमरावती स्तूप के नष्ट हो जाने के विभिन्न कारण थे, ठीक है। अब बात आती है कि अमरावती का स्तूप तो नष्ट हो गया, लेकिन सांची का स्तूप भाई बचा रहा, ऐसा क्यों? यानी कि अमरावती का स्तूप तो नष्ट हो गया, फिर सांची का स्तूप कैसे बचा रहा, ठीक है। तो देखिए पहला पॉइंट है, शाहजहां बेगम ने फ्रांसीसी और अंग्रेज दोनों, यानी शाहजहां बेगम जो थी भोपाल की, इन्होंने फ्रांसीसी और अंग्रेज दोनों को वास्तविक कृतियां ले जाने के स्थान पर, यानी कि वास्तविक मूर्तियां, वास्तविक पत्थर ले जाने के स्थान पर उन्हें क्या दिया, प्लास्टर की कृतियां, यानी कि मिट, मतलब कि प्लास्टिक से बनी हुई, ठीक है, और जो मिट्टी होता है, नॉर्मल मिट्टी जो होती है, उससे बनी हुई कृतियाँ, मूर्तियाँ ले जाने के लिए राजी कर लिया, ठीक है। भोपाल की शासक शाहजहां बेगम ने इस स्तूप की टूटी फूटी संरचना की मरम्मत कराने के लिए अनुदान दिया, यानी कि सांची का जो स्तूप था इसकी जो टूटी फूटी संरचना थी उसकी मरम्मत कराने के लिए इन्होंने दान दिया था, अनुदान दिया था, ठीक है।
फिर शाहजहाँ की जो बेगम थी, सॉरी शाहजहाँ बेगम जो थी, उसकी उत्तराधिकारी कौन? सुल्तान जहाँ बेगम। सुल्तान जहाँ बेगम ने यहाँ पर एक संग्रहालय बनवाया, संग्रहालय बनवाया, ठीक है, और संग्रहालय बनवाने के लिए अनुदान दिया था और उन्होंने इस, इस बात का पूरा पूरा ध्यान रखा। देखिए यहाँ पे ये जो कुछ दो चार वर्ड लिखे हैं इसे आप भूल जाइए, यहाँ पे थोड़ा सा गलत लिख गया है, ठीक है। आप यहाँ पे सुनिए कि शाहजहाँ बेगम की जो उत्तराधिकारी थी सुल्तान जहाँ बेगम, यहाँ पर उसने संग्रहालय बनाने के लिए, अतिशाला बनाने के लिए अनुदान दिया था, ठीक है। और किसी भी प्रकार से रेलवे ठेकेदार जो था, रेलवे ठेकेदार की नज़र इस स्तूप पर ना पड़े, इस बात के सुव्यवस्थित इंतजाम किए थे। किसने? शाहजहाँ बेगम, सुल्तान जहाँ बेगम ने, ठीक है। अगला पॉइंट है, जब सांची के स्तूप की खोज हुई तब कुछ विद्वानों को स्तूपों के महत्व का पता लग गया। इसी वजह से इससे को बचाने को बचा, बचाने के लिए विभिन्न प्रकार के इंतजाम किए गए थे, इसलिए स्तूप बचा रहा। स्तूप के बचे रहने का एक सबसे बड़ा कारण यह भी था कि इससे पहले अमरावती स्तूप की खोज हो चुकी थी। यानी कि दोनों पॉइंट एक ही हैं कि अमरावती की स्तूप, अमरावती जो स्तूप था उसकी खोज के बाद जो स्तूप थे उसकी महत्वता का पता चला, स्तूप के महत्व का पता चला, तो इसीलिए सांची का जो स्तूप था वो विद्वानों के लिए एक महत्वपूर्ण स्तूप बन गया। और फिर सांची के स्तूप को बचाने के लिए, उसके अस्तित्व को बनाए रखने के लिए विभिन्न प्रकार के इंतजाम किए गए थे, ठीक है। तो यही कारण थे कि अमरावती का स्तूप तो नष्ट हो गया भाई, लेकिन सांची का स्तूप बचा रहा, ठीक है। तो ये था दोस्तों हमारा प्रश्न फर्स्ट, कौन सा? सांची का स्तूप बचा रहा जबकि अमरावती का स्तूप, स्तूप जो था वो नष्ट हो गया। पहले आप लिखेंगे अमरावती स्तूप की खोज कैसे हुई उसके बारे में, फिर आप लिखेंगे अमरावती स्तूप के नष्ट होने के क्या कारण थे, और फिर लिखेंगे अमरावती का स्तूप तो नष्ट हो गया लेकिन सांची का स्तूप बचा रहा, इसके क्या कारण थे, ठीक है। अब आता है इस, इस चैप्टर का अगला प्रश्न, महत्वपूर्ण प्रश्न। देखिए क्या है, बौद्ध और Jain Dharm की शिक्षाएं। अब ये जो प्रश्न है ये अलग से तीन तीन मार्क्स में ही पूछा जा सकता है कि बौद्ध धर्म की शिक्षाएं बताइए और Jain Dharm की शिक्षाएं बताइए। तो सबसे पहले हम देखेंगे Jain Dharm की शिक्षाएं। तो Jain Dharm के संस्थापक जो हैं वो स्वामी ऋषभ को माना जाता है, स्वामी, स्वामी ऋषभ देव को माना जाता है। और Jain Dharm में कुल 24 तीर्थंकर हुए हैं, जिसमें से चौबीसवें जो तीर्थंकर थे वो कौन से थे? महावीर। तो ये दो तीन पॉइंट आप याद रखेंगे। Jain Dharm का संस्थापक माना जाता है स्वामी ऋषभदेव को, ऋषभदेव को, और Jain Dharm में कुल 24 तीर्थंकर हुए हैं, जिसमें 24 में रहते महावीर। अब बात करते हैं इनकी शिक्षाओं की, ठीक है। आप सीधे सीधे शिक्षा भी बता सकते हैं, आप वो दो से तीन पॉइंट नहीं लिखेंगे तो भी आपको पूरे मार्क्स मिल जाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहली शिक्षा है संसार प्राणवान है। Jain Dharm के अनुसार संसार प्राणवान है। Jain Dharm की पहली शिक्षा जो है वो ये कहती है पत्थर, चट्टान और जल जैसी निर्जीव जीवों में भी जान होती है, यानी कि संसार में प्राण है।
जीवों के प्रति अहिंसा। Jain Dharm की शिक्षा है कि हमें जीवों के साथ किसी भी प्रकार की हिंसा नहीं करनी चाहिए, खासकर इंसान जो है वो जानवर, पेड़ पौधों और कीड़ों मकोड़ों को नहीं मारना चाहिए, यानी कि पेड़ पौधों को काटना नहीं चाहिए और कीड़े मकोड़ों जानवरों को मारना नहीं चाहिए। ठीक है, दूसरा हुआ जीवों के प्रति अहिंसा। तीसरा है पुनर् पुनर्जन्म का चक्र, यानी कि जो Jain Dharm है वो पुनर् पुनर्जन्म के चक्र में विश्वास रखते हैं। Jain Dharm की तीसरी शिक्षा है कि जन्म और पुनर्जन्म का चक्र कर्म द्वारा निर्धारित होता है, अर्थात यानी जो Jain Dharm है उसके अकॉर्डिंग जैसा कर्म हम इस जन्म में करते हैं उसी प्रकार से हमें अगला जन्म मिलता है। दूसरा फोर्थ है बिहारों में निवास करना। कर्म के चक्र से मुक्ति के लिए त्याग और तपस्या बेहद जरूरी है। यह संसार के त्याग से ही संभव हो पाता है। इसी कारण मुक्ति के लिए विहारों में निवास करना एक अनिवार्य नियम बन गया था। यानी कि कर्म के चक्र से मुक्ति पाने के लिए और त्याग के लिए तपस्या बहुत ज़रूरी है, और यह तपस्या तभी संभव है जब आप त्याग करें। ठीक है, और इसी कारण मुक्ति पाने के लिए विहारों में निवास करना एक आवश्यक नियम बन गया था। और लास्ट में बनता है जैन साधु और साध्वी के पांच व्रत। कौन कौन से जैन साधु साध्वी के पांच व्रत कौन कौन से? अहिंसा यानी अहिंसा यानी कि हत्या ना करना, सत्य यानी कि झूठ ना बोलना, अस्ते अस्तेय यानी कि चोरी ना करना, अपरिग्रह यानी कि धन इकट्ठा ना करना, ब्रह्मचर्य यानी कि ब्रह्मचर्य का पालन करना। यानी कि अहिंसा ना करना, झूठ ना बोलना, चोरी ना करना और धन इकट्ठा ना करना और ब्रह्मचर्य का पालन करना ही जैन साधु साध्वी के पांच व्रत थे। ठीक है, तो ये थे Jain Dharm की कुछ मुख्य शिक्षाओं के बारे में। कौन कौन सी? संसार प्राणवान है, जीवों के प्रति अहिंसा, पुनर्जन्म का चक्र, विहारों में निवास, जैन साधु और साध्वी के पांच व्रत। बात करते हैं दोस्तों बौद्ध धर्म की मुख्य शिक्षाओं के बारे में। ठीक है, तो देखिए बौद्ध धर्म की मुख्य शिक्षाएं क्या हैं। तो सबसे पहले तो एक छोटा सा पॉइंट आपको याद रखना होगा कि बुद्ध की शिक्षाओं को सुत्त पिटक में दी गई कहानियों के आधार पर पुनर्निर्मित किया गया, जिसमें से कुछ लोगों के विवेक और उन्होंने तर्क देकर समझाया था। वो तर्क क्या था? उदाहरण के तौर पे देखिए कि जब एक मरे हुए बच्चे की जो माँ थी, शोकमग्न माँ, वो बुद्ध के पास आई, तो बुद्ध बच्चे को जीवित करने की बजाय उस शोकमग्न माँ को मृत्यु की आवश्यकता के बारे में समझाते हैं और वो महिला समझ जाती है। तो इस प्रकार से यह पता चलता है कि जो बुद्ध है वो विवेक और तर्क के आधार पर लोगों को समझाते थे। ठीक है, ये बौद्ध धर्म की मुख्य शिक्षाओं का एक उदाहरण है। अब देखिए जो शिक्षाएं हैं, मेन शिक्षाएं क्या हैं वो देखिए। तो सबसे पहली शिक्षा है बुद्ध दर्शन के अनुसार विश्व लगातार बदल रहा है एवं आत्मा विहीन है। यानी बौद्ध धर्म के अनुसार विश्व जो है वो लगातार बदलता रहता है एवं इसकी आत्मा जो है वो विहीन है, क्योंकि यहाँ पर कुछ भी स्थायी नहीं होता है। इस दुनिया में दुख ही मनुष्य का सबसे एक अभिन्न अंग माना है इन्होंने, ठीक है। और घोर तपस्या के बीच मध्यम मार्ग को अपनाकर मनुष्य दुनिया के दुखों से मुक्ति पा सकता है, ठीक है। फिर है आगे, बुद्ध मानते थे, जो बुद्ध थे वो मानते थे कि समाज का जो निर्माण है वो मानव ने किया है। समाज का निर्माण किसने किया? बुद्ध के अकॉर्डिंग मानव ने, ना कि ईश्वर ने किया है। इसलिए राजाओं और गहपतियों को दयावान व आचारवान होने की सलाह दी, यानी कि जो राजा थे, बड़े-बड़े लोग थे, उन्हें दयावान और आचार्यवान होने की सलाह दी थी। बौद्ध धर्म के अनुसार व्यक्तिगत प्रयासों से सामाजिक परिवेश को बदला जा सकता है, यानी कि सामाजिक परिवेश जो है, सामाजिक स्थिति है, उसे व्यक्तिगत प्रयासों के बल पर बदला जा सकता है। बुद्ध के अनुसार जन्म मृत्यु के चक्र से मुक्ति तथा निर्वाण के लिए स्वयं कार्य करना होगा, यानी कि बुद्ध के अनुसार जन्म और मृत्यु के चक्र से मुक्ति पाने के लिए, अपने निर्वाण के लिए, यानी कि मोक्ष पाने के लिए स्वयं कर्म करना होगा। और बुद्ध जो थे वो अपने शिक्षकों के लिए एक अंतिम उपदेश कह लीजिए या निर्देश कह लीजिए, वो ये देखे गए थे कि तुम सब अपने लिए खुद ही ज्योति बनो, क्योंकि तुम्हें खुद अपनी मुक्ति का रास्ता ढूंढना है। अब ये प्रश्न एक मार्क्स में पूछा भी जा सकता है अलग से एमसीक्यू में कि बुद्ध का अपने शिक्षकों के प्रति, मतलब जो विद्यार्थी थे, शिक्षक थे, उनके प्रति अंतिम उपदेश निर्देश क्या था? तो वो ये था, तुम सब अपने लिए खुद ही ज्योति बनो, क्योंकि तुम्हें खुद अपनी मुक्ति का रास्ता ढूंढना है। ठीक है, तो ये था हमारा बुद्ध धर्म की मुख्य शिक्षाओं के बारे में, एंड आई होप आपको समझ में भी आ गया होगा। तो यहीं पे दोस्तों आज की हमारी ये वीडियो ख़त्म होती है, जिसमें मैंने आपको बताया कि आपका जो चैप्टर फोर्थ है, Vicharak Visvas Aur Imarte, इस चैप्टर के जो दो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं आठ मार्क्स के, वो आपको किस तरह से लिखने चाहिए, आपको उनके आंसर जो वो किस तरह से पता होने चाहिए। एंड आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर देना, इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, हम मिलेंगे अगली वीडियो में आपके चैप्टर सिक्स जिसका नाम है भक्ति सूफी परंपराएं, उस चैप्टर के एमसीक्यू क्वेश्चन आंसर की वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप पढ़ते रहिए, अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।